Hello students, welcome to MOS classes. आज हम एट्थ क्लास मैथ NCERT के चैप्टर नंबर 5 की एक्सरसाइज 5.1 के क्वेश्चन नंबर 5 को सॉल्व करेंगे। फिफ्थ क्वेश्चन में हमसे कहा गया है the number of hours for which students of a particular class watched television during holidays is shown through the given graph. यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस ग्राफ में हमें यह बताया गया है कि हॉलीडेज के दौरान कितने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ने कितने नंबर ऑफ आवर्स टीवी देखा। एक्स एक्सिस पर हमें नंबर ऑफ आवर्स दिए गए हैं और वाई एक्सिस पर हमें नंबर ऑफ स्टूडेंट्स दिए गए हैं। और अब हम ये चेक करेंगे कि इस ग्राफ से हमें क्या इंफॉर्मेशन मिलती है। देखिए स्टूडेंट्स, 4 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने 1 टू 2 आवर्स टीवी देखा। 8 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने 2 टू 3 आवर्स तक टीवी देखा। 22 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने 3 टू 4 आवर्स तक टीवी देखा। और 32 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने 4 टू 5 आवर्स तक टीवी देखा। 8 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने 5 टू 6 आवर्स तक टीवी देखा। और 6 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने 6 टू 7 आवर्स तक टीवी देखा। और इसी ग्राफ से रिलेटेड हमसे 3 क्वेश्चंस पूछे गए हैं। हम वन बाय वन तीनों क्वेश्चंस का आंसर देंगे। फर्स्ट पार्ट में हमसे पूछा गया है for how many hours did the maximum number of students watch TV, यानी कि हमें यह बताना है कि मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ने कितने घंटे टीवी देखा। यहां पर आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स कि 4 टू 5 आवर्स की जो फ्रीक्वेंसी है वो सबसे ज्यादा है 32, यानी कि 32 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने 4 टू 5 आवर्स टीवी देखा। और हमें भी यही बताना है कि मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ने कितने घंटे टीवी देखा। तो यहां पर हम लिखेंगे 4 टू 5 आवर्स, यानी कि मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ने 4 टू 5 आवर्स तक टीवी देखा। सेकंड पार्ट में हमसे पूछा गया है how many students watched TV for less than 4 hours, यानी कि कितने स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने 4 घंटे से कम टीवी देखा। इस ग्राफ में आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स कि ये 3 बार उन स्टूडेंट्स के हैं जिन्होंने 4 घंटे से कम टीवी देखा। 22 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने 3 टू 4 आवर्स टीवी देखा और इसमें 4 आवर्स इंक्लूड नहीं है, यानी कि ये 22 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने 4 घंटे से कम टीवी देखा। ऐसे ही ये 8 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने 2 से 3 घंटे तक टीवी देखा, यानी कि ये वो 8 स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने कि 4 घंटे से कम टीवी देखा है। और ये 4 स्टूडेंट्स वो हैं जिन्होंने वन टू टू आवर्स तक टीवी देखा। तो इन चार स्टूडेंट्स ने भी फोर आवर्स से कम टीवी देखा। तो हम 22, 8 और 4 को यहाँ पर ऐड कर देंगे और जब हम इन नंबर्स को ऐड करेंगे तो हमें मिलेगा 34। तो यहाँ पर हम लिखेंगे 34 स्टूडेंट्स, यानी कि 34 स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने चार घंटे से कम टीवी देखा। थर्ड पार्ट में हमसे पूछा गया है how many students spent more than five hours in watching TV, यानी कि कितने स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने पाँच घंटे से ज्यादा टीवी देखा। अब इस ग्राफ में आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स, ये दोनों बार्स उन स्टूडेंट्स के हैं जिन्होंने पाँच घंटे से ज्यादा टीवी देखा। आठ स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने फाइव टू सिक्स आवर्स तक टीवी देखा और सिक्स स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने सिक्स टू सेवन आवर्स तक टीवी देखा, यानी कि इन एट स्टूडेंट्स ने भी पाँच घंटे से ज्यादा समय तक टीवी देखा और इन सिक्स स्टूडेंट्स ने भी पाँच घंटे से ज्यादा समय तक टीवी देखा। तो हम एट और सिक्स को यहाँ पर ऐड कर देंगे और जब हम एट और सिक्स को ऐड करेंगे तो हमें मिलेगा फोर्टीन। तो यहाँ पर हम लिखेंगे फोर्टीन स्टूडेंट्स, यानी कि फोर्टीन स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने पाँच घंटे से ज्यादा समय तक टीवी देखा। आई होप स्टूडेंट्स आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.